Hello everyone, I welcome you all to StudyPoints. StudyPoint YouTube channel पर आप लोगा बहुत बहुत स्वोगत है और इस पचिकुलर वीडियो शेशन में हम लोग डिसकस करने वाले हैं कुछ बहुत important हिंदी के कोशन Top 10 हिंदी के कोशन को डिसकस किया जाएगा और topic होगा हमारा परियावाची ठीक है, 10 के 10 कोशन जो होंगे, वो परियावाची से सम्बंदित होंगे इससे पहले चानल पर एक वीडियो अपलोड हुआ है परियावाची से related जिसमें कुछ ऐसे शब्दों को डिसकस किया गया है जो की बार-बार एक्जामें पूछे गए हैं अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उसको भी देख लीजेगा क्योंकि वो आपके एक्जाम के लिए important है तो चलिए आज का discussion स्टार्ट करते हैं पहला कोशन है, कौन सा शब्द कमल का परियावाची नहीं है ध्यान दीजेगा इसमें पूछा है, नहीं है तो मनसिच, ये कमल का परियावाची नहीं होता है बाकि जलच, अम्बुच, पंकच, ये कमल के परियावाची होते हैं देखे, अभी मैं जो 10 questions discuss कर रही हूं आपसे question number 6 जो आपसे मैं discuss करूंगी उसका answer अब वो comment box में देना है वो question कई बार exam में पूछा गया है तो इसके लाबा हम लोग कमल के और परियावाची शब्द को देख लेते हैं पहले जैसा कि आप देख रहे हैं ये शब्द exam में कई बार पूछा गया है तो यह है कुछ और कमल के परियावाची याद कर लेना है आपको बड कमल का परियावाची इसमें नहीं है मनसिच that is why option A हो जाएगा हमारा correct answer next question पर आते हैं question है निम्द में से कौन सा शब्द प्रस्तर का परियावाची नहीं है ठीक है नहीं है यह पूछा है तो पाशाड यह पत्थर का परियावाची होता है पाहन भी होता है उत्पल भी होता है बट उपल उपल जो है परियावाची नहीं होता है प्रस्तर का तो option D हो जाएगा हमारा correct answer साथी साथ आपको याद कर लेने है प्रस्तर के प्रयवाची क्या क्या है पाशाण, उत्पल और पाहन next question पर आते हैं निम्ण में से कौन सा शब्द भ्रहमर का प्रयवाची नहीं है तो भ्रहमर का प्रयवाची नहीं है यह हम लोग देख लेते हैं शफ्री शफ्री जो भ्रहमर का प्रयवाची शब्द नहीं होता है बाकी अली, मधुप, भौरा यह जो है भ्रहमर का प्रयवाची है बात आती है यह शफ्री किसका प्रयवाची होता है देखे शफ्री जो होता है ये मचली का प्रयावाची होता है मचली के और प्रयावाची क्या-क्या होते हैं मतस से मीन और ज़श, जल जीवन और जलोतरी और शफ्री भी तो फिलाल option D हो जाएगा हमारा correct answer क्योंकि ये ब्रहमर का प्रयावाची शफ्री नहीं है रात्री का पर्यावाची कौन सा शब्द नहीं है ये आपको बताना है कि रात्री का पर्यावाची कौन सा इसमें शब्द नहीं है चार उप्शन आपके सामने दिया हुआ है तो प्रमदा ये रात्री का पर्यावाची शब्द नहीं है बाकी शडदा, निशा, निशीद ये रात्री का प्रयावाची है option A हो जाएगा हमारा सही answer next question है आँख का प्रयावाची कौन सा शब्द है तो आँख का प्रयावाची शब्द होगा द्विग ठीक है आँख के प्रयावाची और शब्द होते हैं नेत्र, नयन, चचु, लोचन ये सबी भी आँख के प्रयावाची होते हैं तो इसमें option B हो जाएगा हमारा सही answer मैंने आप से कहाता question number 6 का answer आपको comment box में देना है बट क्या? ये पहले मैं आपको बता दो इसमें पूचा है कि प्रिथवी का प्रयावाची शब्द कौन सा है तो देखे प्रिथवी का प्रयावाची शब्द तो है इसमें वसुंदरा comment box में आपको बताना है कि प्रिथवी के अन्य प्रयावाची शब्द कौन होते हैं मिनिमम तीन प्रयावाची आपको बताने हैं प्रित्वी की, एक तो हो गया वसुंद्रा, इसके अलावा तीन आपको और बताने हैं, वीडियो का आप लाइक और शेर जरूर करिएगा, नेक्स्ट कोशन है, जानवी का प्रया है, किसका प्रया है जानवी, चार आप्शन है, तो इस कोशन का सही आंजर जोएगा मंदाकनी, जानवी का प्रया है मंदाकनी, इसके अलावा क्या क होता है, इसके अलावा होता है, सुर्षरी, गंगा, तриमपथगा, और भागी रथी, देवनदी, देवपगा, और विश्रु नदी, विश्रु पधी, तो यह होगा आप प्रेवाची कॉन सा नहीं है लैलाम ऐस्त्री का प्रयवाची नहीं बाकि तरोणी प्रमदा ललना यह सभी प्रयावाची है तो C हो जाएगा हमारा सही आंसर नेक्स्ट कोशन है तरकश का प्रेवाची शब्द कौन सा है तो तरकश का प्रेवाची शब्द हो जाएगा आपका त्रिशंग ठीके त्रिशंग जो है ये आपका तरकश का प्रेवाची होता है इसके लावा तूरीण तूरीन देखिए यह ऐसे वाला तू तूरीन भी जो है यह तरकश का प्रयावाची होता है इसके इस अलावा निपंग तो मैंने बता ही दिया इसके लावा तून और तून और इसमें जब बड़ी की मातर लगा दिगे तूनी तो ये भी जो तरकश का प्रयावाची है और इसके लाबा इशुधी इशुधी छोटी इशटकोर वरा शापे छोटाव की मातरा धापे छोटी की मातरा इशुधी भी तरकश का प्रयावाची है लास्ट पर आते हैं हम लोग यम का प्रवाची कौन सा शब्द है तो यम का प्रवाची शब्द होगा किनाश तो इन दस कोशन को आपको अच्छे से याद कर लेना है आपके आने वाले किसी भी एक्जाम के लिए इंपोर्टन है जिसमें हिंदी के कोशन पूछे जाते हैं वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेगा